जय हिंद दोस्तों। कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, फ़र्क तो यह पड़ता है कि आप अपने बारे में क्या सोचते हैं। दोस्तों, यदि आपका टारगेट क्लियर है और आप अपने लक्ष्य पर लगातार मेहनत करते हुए जा रहे हैं तो लोगों के कुछ बोलने से आपको फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। लगातार आपको जो है मेहनत करते जाना चाहिए। एक दिन निश्चित तौर पे जो है आप अपने टारगेट को ज़रूर पहुंचेंगे। तो दोस्तों, मैं संतोष कुमार चौहान आपका स्वागत करता हूं biology X Y Z YouTube channel में। तो इसी पॉजिटिव मोटिवेशन के साथ आज हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जानने वाले हैं Laminins के बारे में, ठीक है। तो Laminins यह जो है एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड का पार्ट है, जिसमें हम लोगों ने cellbiology के अंतर्गत थर्टीन जो पार्ट है कवर कर चुका है। यह cellbiology का जो है थर्टी वन पार्ट है, जिसमें हम लोग Laminins के बारे में जानेंगे। तो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड में पाए जाने वाला Laminins जो है एक एडहेसिव प्रोटीन है, ठीक है, जो एंडोथेलियल सेल में जो है चिपका हुआ रहता है। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं इसके बारे में कि यह जो है एक्स्ट्रा सेल्यूलर मैट्रिक्स, ईसीएम का मतलब क्या है, एक्स्ट्रा सेलुलर मैट्रिक्स के अंतर्गत पाए जाने वाला एक क्या है, एडहेसिव प्रोटीन है। एडहेसिव प्रोटीन है। एडहेसिव, एडहेसिव मतलब जुड़ा हुआ होना, एडहेसिव मतलब जुड़ा हुआ होना। जैसे कि इसके साथ देखिए ये क्या है, अभी ये इसका ढक्कन क्या है, जुड़ा हुआ है, तो इसी प्रकार यह जो जुड़ा हुआ होता है एंडोथेलियल सेल से और बेसल लेमाइना का जो है फॉर्मेशन करता है। जैसे हम लोग डायग्राम बना सकते हैं, जैसे कि यह क्या है, एक ब्लड वेजल है। देखिए ये मान लीजिए क्या है, ब्लड वेजल, ब्लड वेजल्स, ठीक है, ये है ब्लड वेजल्स है, जिसमें क्या होगा अंदर में, अंदर में आरबीसी होगा कि नहीं, ब्लड वेजल्स है तो आरबीसी, आरबीसीएस, ठीक है। तो इसी में देखिए बहुत सारे एंडोथेलियल सेल होंगे, मैं सबको नहीं बना रहा हूँ, ठीक है, बेसिक तौर पे कुछ ही को बना रहा हूँ। ये इस प्रकार से इसमें क्या होंगे, एंडोथेलियल सेल इधर भी होंगे दोनों साइड में। थोड़ा जो है कलर कम फीका पड़ गया, इसलिए आपको थोड़ा कम दिखाई दे रहा होगा, ये डार्क, अ, ग्रीन कलर। तो इसमें देखिए ये जो बना है ये क्या है, ये एंडोथेलियल सेल है। तो इसी एंडोथेलियल सेल में जुड़ा होता है laminine, laminine. जैसे कि मैं बताना चाहूँ तो इस तरह से, इस तरह से इसी basal lamina sorry endothelial cell में ये जो डायग्राम बना रहा हूँ ये क्या है, ये इस तरह से जुड़ा हुआ होता है। हालांकि बहुत सघन में होते हैं, लेकिन वीडियो लंबा बन जाएगा इसलिए मैं जल्दी जल्दी बना दे रहा हूँ, ठीक है। इस तरह से जुड़े हुए होते हैं इस तरह से।
बहुत सारे होते हैं, ठीक है, और बेसल लैमाइना को फॉर्मेशन करते हैं। इन्हीं को एक साथ क्या बोलेंगे? बेसल लैमाइना बोलेंगे। तो देखिए ये क्या है? Laminins हैं, लेमिनिन है, ये एक प्रकार के प्रोटीन है, ले मे ने, ठीक है, Laminins बहुत सारे हैं तो Laminins हो गए। और ये जो Laminins हैं यह तीन पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर के बने होते हैं, अल्फा, बीटा और गामा। जैसे कि इसमें तीन, तीन मैं लिख दे रहा हूं, formed by, form by three polypeptide chain, polypeptide chain, तीन पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर के बना होता है। जब एमिनो एसिड जो है लगभग जो है 18 आसपास या फिर उससे ज़्यादा या फिर दो से ज़्यादा होते हैं तो उस कंडीशन को हम लोग जो है पॉलीपेप्टाइड कहते हैं, ठीक है, लगभग। तो देखिए ये पॉलीपेप्टाइड में जो है तीन चेन होते हैं, ठीक है, तीन पॉलीपेप्टाइड चेन। तो तीन पॉलीपेप्टाइड पेप्टाइड चेन कौन कौन से हैं? तो जो तीन पॉलीपेप्टाइड चेन है, एक है अल्फा चेन, दूसरा है बीटा चेन और तीसरा है गामा चेन। तीन चेन से मिलकर के क्या बना होता है? Laminins बना होता है। ये जो ये दिखाई दे रहा है ना एक, तो यह तीन पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर बना होता है। जैसे मान लो ये एक है, ये दूसरा और ये तीसरा, ये अल्फा, ये बीटा, ये गामा, तो तीनों मिलकर के ये संरचना बन रहा है। इसी प्रकार जो है यह Laminins बना होता है, अल्फा, बीटा, गामा। लेकिन इसमें जो अल्फा वाला पार्ट है, ठीक है, वो बीच में होता है। क्या होता है? बीच में होता है अल्फा वाला पार्ट। जैसे मैं संरचना बनाना चाहूँ तो कैसे बन जाएगा, देखते रहिए। ये देखिए, जैसे कि ये, ये कौन सा हो गया, ये अल्फा पार्ट हो गया, ये हो गया alpha, alpha chain, alpha chain, ठीक है। और देखिए इसी में होता जुड़ा हुआ होता है बीटा चेन, ये, ये वाला कौन सा हो गया, बीटा चेन, ये हो गया बीटा चेन, ठीक है। और इसी में जुड़ा हुआ होता है गामा चेन, इस तरह से ये आपको दिखाई दे रहा होगा, ये तीन चेन, ठीक है। ये है हरा वाला है गामा चेन, ये गामा चेन, तो तीन चेन मिलकर के बने होते हैं। तो इसमें याद रखने वाला बात यह है कि इसमें से जो अल्फा चेन है वो सेंटर में होता है, अल्फा चेन, उसके अगल बगल में क्या होते हैं, बीटा चेन और गामा चेन। जैसे कि मैं ये रेड को अल्फा चेन मानूं तो ये रेड चेन जो है बीच में होता है और इस प्रकार से बीटा चेन और बीटा चेन और ये हरा वाला इस प्रकार से गामा चेन। लेकिन ये आपस में जुड़े कैसे होते हैं, तो ये आपस में जुड़े होते हैं डाइसल्फाइड बॉन्ड से आपस में जुड़े हुए होते हैं। जैसे ये आपस में इस प्रकार से तीनों जो है किससे जुड़े होते हैं? डाइसल्फाइड बॉन्ड से जुड़े हुए होते हैं आपस में। किससे? डाइसल्फाइड बॉन्ड से। डाइसल्फाइड बॉन्ड, ठीक है, आपस में डाइसल्फाइड बॉन्ड से इस प्रकार से देखिए ये जुड़े हुए होते हैं और संरचना बनाते हैं। होप यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा, कुछ हेल्पफुल रहा होगा। तो हम लोग जो है नेक्स्ट जो है 31 हो चुका है, 32 पार्ट में हम लोग जानेंगे फाइब्रोनेक्टिन के बारे में जानेंगे। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you for watching.